गाइस क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 870 प्रोसेसर के साथ काफ़ी सारे लोग एक सस्ता smartphone लेना चाहते हैं, लेकिन इस प्रोसेसर के साथ जो भी फ़ोन आते हैं उसकी प्राइस 28,000 के आसपास रहती है। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा smartphone बताऊंगा जिसकी प्राइस 23,000 के आसपास है, इंक्लूडिंग बैंक डिस्काउंट। वैसे मैं इस फ़ोन को काफ़ी लंबे टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, मुझे अभी तक इस फ़ोन में कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिली है। इवन मैं आपको इस फ़ोन की डिस्प्ले को नथिंग फ़ोन वन के साथ भी कंपेयर करके दिखाऊंगा, कितनी ब्राइट और शार्प डिस्प्ले है इस फोन की। सबसे पहले मैं आपको ऑफर के बारे में बताऊंगा, उसके बाद आपकी जानकारी के लिए फोन को अनबॉक्स भी करेंगे, देन मेरा एक्सपीरियंस इस फोन के साथ कैसा रहा वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो इसी बात पर वीडियो को प्यार से लाइक कर दीजिए और बेल आइकॉन के साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं आपको time to time regular update पहुंचा सकूं। सो लेट्स बिगिन। जैसे ही आप फ्लिपकार्ट पर poco f4 5g page पर जाओगे वहां पर आपको इस फोन की प्राइस शो होगी 27,999 रुपीस। लेकिन जैसे ही आप फाइनल पेज यानी कि पेमेंट पेज पर जाओगे तो यहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं एसबीआई बैंक के डेबिट कार्ड पर पाँच हज़ार रुपये का इंस्टेंट डिस्काउंट है। और भी बैंक के कार्ड पर ऑफ है तो आप वहां पर जाके चेकआउट कर सकते हैं। यानी कि आप इस फोन को नियर बाई 23,000 रुपीज़ में बाई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी डील है डेफिनेटली। अगर आपको वाकई में ज़रूरत है एक नए smartphone की और आपका बजट 23,000 के आसपास है तो इस फ़ोन की तरफ आप देख सकते हैं। 67 वॉट का fast charger, type C cable, SIM ejector pin, 3.5 mm to type C converter, यानी कि इस फोन में 3.5 mm ऑडियो जैक नहीं है। उसके बाद एक ट्रांसपेरेंट बैक कवर जो ठीक ठाक है, 15 से 20 दिन आपके आराम से निकल जाएंगे, उसके बाद पीला होना स्टार्ट होगा। अब आ जाते हैं डिवाइस की तरफ जिसे हम अनरैप कर लेते हैं। ये नेबुला ग्रीन कलर है, six G B RAM and one twenty eight G B internal storage के साथ। फोन के बॉटम साइड पर सिम ट्रे जिसके अंदर आप डुअल सिम लगा सकते हैं। इसी के साथ speaker, type C port, mic, right hand side पर volume rocker button, power on off key and side mounted fingerprint scanner. Phone के टॉप साइड पर secondary noise cancellation mic, IR blaster sensor and एक और स्पीकर, यानी कि इस फोन में डुअल स्पीकर हैं। लाउड हैं। साथ में मैंने एक और चीज़ नोटिस की, ऊपर और नीचे की तरफ जो स्पीकर हैं वो बैलेंस्ड हैं, मतलब एक स्पीकर से ज़्यादा आवाज़ आता है, दूसरे स्पीकर से कम आता है, ऐसा नहीं है, बैलेंस्ड आवाज़ सुनाई देती है। साथ में जो फ़ोन का बैक पैनल है वो एक ग्लास बैक है जिसकी वजह से वाइब्रेशन कम होती है। प्लास्टिक बैग में वाइब्रेशन ज़्यादा फील होती है कंपेयर टू ग्लास बैक। यहाँ पर आप देखोगे तो फ़ोन का वेट 195 ग्राम, साढ़े चार हज़ार एम एच बैटरी के साथ ये फ़ोन आता है, तो फ़ोन ज़्यादा भारी फील नहीं होता है, यानी कि वेट को अच्छी तरीके से मेंटेन किया गया है।
मैट फिनिश होने की वजह से उंगलियों के निशान नहीं आते। फोन दिखने में अच्छा लगता है और प्रीमियमनेस भी दिखती है। जो फ्रेम है वो है प्लास्टिक की। एक और चीज़ मुझे अच्छी लगी, iQOO neo 6 से ये फ़ोन पतला फील होता है। टाइपिंग के लिए काफ़ी अच्छी क्वालिटी की हैप्टिक मोटर दे रखी है, जिसे यूआई में भी इंप्लीमेंट किया गया है। साथ में आपको एनएफसी का सपोर्ट भी मिल जाएगा और करियर एग्रीगेशन का सपोर्ट भी है। फ़ोन के राइट हैंड साइड पर फिजिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर की प्लेसमेंट की गई है, जो अच्छी तरीके से परफॉर्म कर लेता है, लेकिन इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया होता तो और भी अच्छा होता, लेकिन ऐसा नहीं है। अब डिस्प्ले की बात करते हैं। इस फ़ोन की डिस्प्ले में काफ़ी सारी छोटी छोटी चीज़ें दी गई हैं जो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। लाइक डिस्प्ले का साइज 6.7 इंच 120 हर्ट्ज की ये एक E four AMOLED display है और गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन। यहाँ पर 1300 निट्स की पीक ब्राइटनेस है, डिस्प्ले काफी ब्राइट है। यहाँ पर आपको MEMC का ऑप्शन मिलता है जो वीडियो में फ्रेम रेट को बूस्ट करने में काम आता है। साथ में HDR एनहांसमेंट का ऑप्शन भी मिल जाता है। इतना ही नहीं, इस फोन में आपको फ्लिकर फ्री का ऑप्शन भी मिलता है, which is a quite good. Netflix के अंदर वाइड वाइन एल वन के साथ एच डी आर टेन और डॉल्बी विजन का सपोर्ट भी मिल जाता है। डिस्प्ले के अंदर मैंने कुछ वीडियोस देखे, मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। जो कलर्स हैं, सेचुरेशन लेवल हैं, व्यूइंग एंगल हैं, ये सारी चीज़ों के साथ मेरा एक्सपीरियंस अच्छा रहा। अब दोस्तों डिस्प्ले की ब्राइटनेस कैसी है आउटडोर कंडीशन में वो मैं आपको चेक करवा देता हूँ। इसके लिए मैंने रेफरेंस के तौर पर दो smartphone लिए हैं। एक तो है poco f4 5g और दूसरा smartphone है iQOO neo 6। इन तीनों फ़ोन की डिस्प्ले ब्राइटनेस आउटडोर कंडीशन में हम चेक करते हैं। तीनों ही फ़ोन मैंने फुल ब्राइटनेस पर सेट किए हैं। लेफ्ट साइड पर नथिंग फ़ोन, सेंटर में poco f4 5g और सबसे लास्ट में जो smartphone है वो है iQOO neo 6। दोपहर का टाइम है, आप ध्यान से देख सकते हो poco f4 5g की डिस्प्ले ज़्यादा ब्राइट है, जो बीच में रखा हुआ है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जो है वो आपके सामने ही है। मुझे किसी भी ब्रांड ने एक रुपया भी नहीं दिया है। एक हाथ से कैमरा होल्ड करना और दूसरे हाथ से फ़ोन दिखाना बहुत मुश्किल है भाई साहब। ये सारे smartphone मैंने आपको रिव्यू देने के लिए खुद से बाय किए हैं। तीनों ही फ़ोन के डिस्प्ले में आपको आउटडोर कंडीशन में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, लेकिन ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले poco f4 5g की है। साथ में अगर बात करते हैं स्पेसिफिकेशन की, तो ये फ़ोन Qualcomm Snapdragon 870 के साथ आता है, जो 2021 का एक फ्लैगशिप प्रोसेसर है। तीस हज़ार से नीचे की प्राइस रेंज में अगर आपको ये प्रोसेसर मिल जाता है तो इससे अच्छी क्या बात हो सकती है। रैम और स्टोरेज में L P D D R five RAM and U F S three point one storage type दिया गया है। फ़ोन काफ़ी स्मूथ फील होता है और ये चीज़ तो होनी ही थी क्योंकि जो हार्डवेयर का कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी अच्छा है। प्ले स्टोर में मुझे 120 हर्ट्ज फील नहीं हुआ, बाकी की जो एप्लीकेशन है वहां पर 120 हर्ट्ज अच्छी तरीके से परफॉर्म कर लेता है। आउट ऑफ द बॉक्स ये फोन एंड्रॉइड 12 के साथ आता है और MIUI 13 का यूजर इंटरफेस। बेसिकली ये फोन performance और गेमर्स को टारगेट करता है, तो यहाँ पर आपको कूलिंग सिस्टम भी दिया गया है। एच डी आर एक्सट्रीम पर आप गेम प्ले कर सकते हैं, यानी कि 60 एफ पी एस पर।
जो लोग गेमर्स हैं, खास करके ये फ़ोन उन लोगों के लिए डिज़ाइन किया गया है और ये प्रोसेसर हार्ड कोर परफॉर्मेंस के लिए ही कैपेबल है। 10 5G बैंड का सपोर्ट मिलता है, यानी कि आप इस फ़ोन को फ्यूचर प्रूफ 5G smartphone बोल सकते हैं। अब आते हैं कैमरा की तरफ। पीछे की तरफ 64 मेगापिक्सल का main camera sensor with OIS, 8 megapixel का ultra wide angle lens and 2 megapixel का मैक्रो और साथ में 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। वैसे फ़ोन में 4K 60 FPS का सपोर्ट मिलेगा, मेन कैमरा सेंसर से 60 FPS पर EIS काम नहीं करेगा, 30 FPS पर EIS का ऑप्शन मिल जाएगा। फ्रंट कैमरा से आप मैक्सिमम 1080p 30 FPS पर वीडियो को शूट कर सकते हैं। ये वीडियो 4K 60 FPS पर शूट हो रही है, EIS नहीं है, सिर्फ OIS काम कर रहा है। 4K 30 FPS पर जैसे शिफ्ट होता हूं तो वीडियो थोड़ी क्रॉप हो जाएगी, लेकिन वीडियो ज़्यादा स्टेबल देखने को मिलेगी। ये कुछ कैमरा सैंपल डार्क कंडीशन में आर्टिफिशियल लाइट के अंदर ये फोटो ली गई है। ये कुछ और आर्टिफिशियल लाइट के फोटो के सैंपल आपके सामने हैं जो आप देख सकते हैं। कलर को हल्का सा बूस्ट कर देता है लेकिन मेंटेन कर लेता है, ऐसा नहीं पीले को ग्रीन कर देगा, अच्छी तरीके से कलर को मेंटेन कर लेगा लेकिन हल्का सा कलर को बूस्ट कर देता है। सेल्फी कैमरा की बात करें तो सेल्फी कैमरा भी डिसेंट है, कॉन्ट्रास्ट ही फोटो कैप्चर करता है। मुझे पर्सनली इस फोन का मेन कैमरा ज़्यादा बेटर लगा कंपेयर टू सेल्फी कैमरा। इस फोन में आपको दो साल की वारंटी मिलेगी जो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इस फोन में साढ़े चार हज़ार एम एच की बैटरी ऑफर की गई है और 67 वोट की फास्ट चार्जिंग, जो इस फोन को 42 मिनट में zero to hundred percent full charge कर देगा। एक दिन का बैटरी बैकअप आपको आराम से मिल जाएगा, उससे ज़्यादा की एक्सपेक्टेशन आप मत करना। ऑन एन एवरेज सात घंटे का आपको स्क्रीन ऑन टाइम देखने को मिल जाएगा। गीकबेंच स्कोर आप देख सकते हैं, एंतुतु बेंचमार्क स्कोर भी आप देख सकते हैं, छः लाख से भी ऊपर इसका एंतुतु स्कोर है, which is a quite good.
90% इसका सीपीयू थ्रोटल हुआ है which is again good. Performance के डिपार्टमेंट में आपको इस फोन से कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप हार्ड कोर गेमर हैं, अगर आपका बजट तीस हजार से नीचे है तो आप डेफिनेटली इस फोन के साथ जा सकते हैं। बाकी दोस्तों तीस हजार से नीचे की प्राइस को देखते हुए इस फोन में सब कुछ दिया गया है। मेजर कंप्लेंट जैसा अभी तक मुझे कुछ दिखा नहीं। हार्डवेयर का जो कॉम्बिनेशन है वो काफी अच्छा है। आपको कैसा लगा ये फोन नीचे कमेंट करके बताना। वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मैं आपको मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।